हम लोग की प्रकृति मानव की है तो हम लोग मानवता के ढंग से जी जाएं तो कितना अच्छा हो। जैसा हम दूसरे से अपने लिए चाहते हैं वैसे ही दूसरे के साथ कुछ कर दे, बस इतने धर्म है। जैसा मैं दूसरे से अपने लिए चाहता हूँ वैसा ही दूसरे के साथ कर दे, यही बहुत बड़ा धर्म है। एक जगह ऐसे सत्संग चल रहा था, सत्संग समाप्त हुआ तो संत ने सबको प्रसाद बांटा। प्रसाद लाए थे, लड्डू पेड़ा मिठाई लाए थे, सबको बांटा और मिठाई खत्म हो गई, लगभग सबको बट गया। इतने में एक बूढ़ा अपने छोटे से नाती को लेकर के आया और गुरु जी को प्रणाम किया, बच्चा भी प्रणाम किया। और इतना बढ़िया जैसा प्रणाम किया कि जैसे मत्था टेका वैसे बच्चा मत्था टेका। अब गुरु जी के मन में हो कि भाई इसको भी कुछ प्रसाद मिल जाता, लेकिन डब्बा खाली है <clears throat> तो क्या देवें। अब सबके हाथ में तो प्रसाद है, लड्डू मिठाई धरा है, लेकिन कोई जान नहीं पा रहा करें तो करें क्या, वो बूढ़े को न दे पावे कोई बात, बच्चे को तो मिल जाता हो रहा है, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे हैं। इतने में होता कि छोटा सा बच्चा चार साढ़े चार साल का था, वो हाथ में लिया था, वो देखा कि वो खड़ा है, मतलब कुछ हमको भी मिल जाता। वो अपने स्थान से आया और बच्चे के मुख में, हाथ में दिया नहीं, सीधा उसके मुख में डाल दिया। ये धर्म हो गया। बुजुर्ग इस बात को नहीं समझ पा रहे थे, जवान इस बात को नहीं समझ पा रहे थे, छोटा बच्चा प्रकृति समझता था कि मैं भी प्रसाद चाहता हूँ तो इसको भी प्रसाद मिल जाए। ये सबसे बड़ा धर्म है। ऐसा हम लोग कर पाते हैं क्या? ऐसे ही कर ले जाओ, ये सबसे बड़ा धर्म हमारा हो गया। और धर्म की बहुत बड़ी व्याख्याएं न कर पाएं कोई बात नहीं है, धर्म क्या है नहीं जानते हैं महाराज, कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम व्यवहारिक स्तर पर तो धर्म होना चाहिए। जगह जगह का धर्म अलग अलग होता है। हम लोग देखो यहाँ पर साधु संत बैठे हैं, आप लोग नीचे बैठे हैं, तो कभी साधु संत का दरबार है तो संत ऊंचे बैठेंगे, लेकिन ट्रेन में जाएंगे तो कैसे करेंगे बताइए? भगत हो शिष्य हो तो कहाँ बैठेगा? बगल में गुरु जी से सट करके वो बैठ लेगा। तो ट्रेन का धर्म अलग होगा, लेकिन जहाँ पर गुरु शिष्य का संबंध होगा तो गुरु बैठा है और शिष्य उनको भोजन पानी ये सब देता है। तो जगह जगह पर धर्म बदलता रहता है। ऐसे ही हम लोग का मन है, जितने लोग हैं सबके पास मन है कि नहीं है? सबके पास मन है।
लेकिन सबका मन अलग-अलग है, क्योंकि सब जीव अपने आप में स्वतंत्र हैं। सब जीव स्वतंत्र हैं। जो स्वतंत्र होगा तो सबकी अपनी अपनी इच्छाएं होंगी, सबकी अपनी अपनी इच्छाएं होंगी। और सबसे ज़्यादा नज़दीक हम लोग हैं तो किसके हैं? अपने मन के नज़दीक हैं। एक संत ने पूछा, अच्छा बताइए घर में आप सबसे ज़्यादा किससे ज़्यादा बात करते हैं? एक ने कहा कि मैं अपने मम्मी से ज़्यादा बात करता हूँ। एक ने कहा, बेटी थी तो उन्होंने कहा मैं अपने पापा से ज़्यादा बात करते हैं, क्योंकि बेटी की प्यारे पिता होते हैं, बाप की दुलारी कहते हैं ना, कोई बाप की बेटी और होगा तो कोई है माई का लाल, मतलब माता का बेटा और बेटी के पिता। तो कहते हैं मैं अपने पिता से ज़्यादा प्यार करती हूँ। नौजवान कहे मैं अपनी पत्नी से ज़्यादा प्यार कर, बात करता हूँ। ठीक है, अपनी अपनी जगह पर, लेकिन उससे भी ज़्यादा हम अपने मन से बात करते हैं। शादी नहीं हुई, पत्नी नहीं है, मम्मी नहीं है, पिता नहीं है, भाई नहीं है, बहन नहीं है, मन तो है, तो मन से सब लोग बात करते हैं। सबसे ज़्यादा निकट और सबसे ज़्यादा बात हम अपने मन से करते हैं। तो मन जिसका अच्छा होता है, मन जिसका सुंदर होता है, वो सबके लिए अच्छा ही सोचता है। सबके लिए अच्छा सोचें, अच्छा सोचेंगे तो अच्छा मिलेगा। न्यूटन का एक नियम है, न्यूटन का नियम है क्रिया की प्रतिक्रिया, ध्वनि की प्रतिध्वनि। जैसा हम बोल रहे हैं ना तो रिपीट होके आ रहा है, रिपीट होके नहीं आता है तो हमारे साउंड मास्टर लोग थोड़ा इको बढ़ा देते हैं, इको इको बढ़ा करके उसका वो बढ़ाने के नहीं कह रहे हम, मतलब उदाहरण दे रहे हैं कि भैया थोड़ा फीडबैक मिलना चाहिए। जंगल में जाइए पुकारिए तो वहीं से फीडबैक आता है। तो ये नियम है प्रकृति का कि क्रिया की प्रतिक्रिया, बल का प्रतिबल। गेंद हो, गेंद ऐसे आप जमीन पर मारिए तो गेंद वो उछलता है, स्प्रिंग को दबा करके रखिए स्प्रिंग उछलता है। ये नियम है। ऐसे ही ये मन का भी नियम है, जैसा आप दूसरे को देंगे वही भाव हमको उलट करके मिलता है। इसलिए अच्छा दो, अच्छा दो, कुछ ना दे सके तो अच्छा भाव दे। भाव महत्वपूर्ण होता है, जैसा हम भाव देंगे वैसे उलट करके मिलता है। एक संत कहा करते थे, शक्कर देने वाला शक्कर पाता है और टक्कर देने वाला टक्कर पाता है, और मक्कर देने वाला मक्कर पाता। मक्कर का मतलब धोखा, मक्कारी। जो जैसा देगा वैसा उसको मिलेगा। KABIR साहब ने कहा है, KABIR कमाई आपनी निष्फल कभी न जाए, अब बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से खाए। क्या KABIR साहब ने कहा तब ऐसा है क्या?
KABIR साहब ने कहा हो चाहे न कहा हो, मैं कह रहा हूँ चाहे न कह रहा हूँ, बबूल का पेड़ बोएंगे तो बबूल का कांटा मिलेगा, आम का पेड़ बोएंगे तो आम का फल मिलेगा। जो दोगे वो पाओगे। किसी को प्रसन्नता दीजिए तो उसके बदले में प्रसन्नता पाइए। तो शक्कर दे, शक्कर देंगे मतलब वो मिठाई वाला शक्कर थोड़े, शक्कर का मतलब मीठा। किसी से प्यार से बोल करके तो देखिए, वो भी प्यार से बोलेगा। और किसी को गाली दो तो उलट करके गाली देगा। और किसी को धोखा दो तो प्रकृति क्षमा नहीं करती है, वो भी कहीं न कहीं आपको धोखा देगी, धोखा देगी। और बदला एक दूसरे को, प्रकृति का ऐसा नियम हम जान नहीं पाते हैं, लेकिन ऐसा वो चक्कर चलता है। एक ग्वाला जी थे, तब वो बड़े आ, थोड़ा सा चालू किस्म के थे, तो घी बनाते थे तो मटका में घी बना करके लेके गए। अभी कर्नेलगंज आए होंगे सोने के व्यापारी, यहाँ पर ज़्यादा हैं। तो कहे भैया घी ले लो, गाय गांव का घी, शुद्ध घी। तो एक सुनार है, कहे कितने दो? कहे भैया ज़्यादा नहीं, हमारे मलकिन के लिए थोड़ा नाक का वो गहना दे दो। तो कहा ये बड़ा अच्छा फंसा है, तो घी का घड़ा रखवा लिया। और वो सो, सोनार था तो वो भी चालू था, तो वो ऊपर ऊपर पानी चढ़ा वाला उसको पकड़ा दिया। अब ये घड़ा दिया घी का, वो बड़ा खुश कि हमने आ, सुनार जी को उनको ठग लिया। अब वो ठग लिया, वो कहते हैं मैंने उसको ठग लिया। अब ये घी घड़ा लिए तो अब घी चलो भाई देखे गरमाए इसको, तो अब वो चूल्हा पर चढ़ाए और ऊपर का घी थोड़ा इतना था, अब अंदर में पूरा गोबर भर दिया था वो। <laughs> तो खतबत खतबत सब होने लगा वो, तो पूरा घी जितना था वो भी गड़बड़ हो गया। अब वो सोच रहे हैं कि मैंने धोखा दिया, तब वो जा करके अब परखाता भी देखें अपना सोना कैसा है, तो वो दूसरे सोनार के पास पहुंचा है, तब वो भी खाली पानी चढ़ा था, पानी पीतल का था और ऊपर से पानी चढ़ा था। वो सोच रहे हैं हमने उसको धोखा दिया, तो धोखा देने वाला धोखा पाता है। इसलिए किसी को धोखा दे नहीं, धोखा खा जाओ कोई बात नहीं है, लेकिन कम से कम धोखा न देना। KABIR साहब ने इसके लिए भी कहा है, KABIR आप ठगाइए और न ठगिए कोय, आप ठगा सुख उपजा और ठगे दुख होए। मैं ठगा जाऊं, अच्छा किसके लिए ठगा भाई, सौ पाँच सौ पा गया, थोड़ा ज़्यादा पा गया, इतने भर तो, और मैंने ठग लिया तो जब जब वो सामने आएगा तब तब मन में होगा अरे इसका तो मैंने ले लिया था, इसका तो मैंने ले लिया था। जीवन भर वही बात याद रहेगी। हमको याद है बचपन हम छः सात साल आठ साल के रहे होंगे, तो दादी जी का पेटी खोल करके हमने उसमें से पचास रुपया निकाल लिया। आज भी देखो याद है कि दादी से हमने वो रुपया निकाल लिया। इतना दिन बीत गया, चौवन साल की उम्र हो गई और सात आठ साल दस साल में निकाले होंगे, तो आज भी वो याद है कि भाई मांगे नहीं, चोरी से निकाल, चाबी कहीं से पा गए थे।
तो किसी को ठगे रहेंगे तो जब तक हम जीते रहेंगे और याददाश्त बना रहेगी, इसका मैंने गलत किया, इसका मैंने गलत किया, इसका मैंने गलत किया, लेकिन हम ठगा गए, कोई बात नहीं, वो ले गया तो ले गया, भूल जाएगा। 500 रुपया, 1000 रुपया, लाख रुपया मिल गया तो क्या रहने वाला है। नाजायज चीज़ आती है और वैसे ही खर्च हो जाती है। पूज्य साहेब जी पधार रहे हैं, खड़े होकर के स्वागत कर सकते हैं। <laughs> खड़े होते ही इसलिए मैंने कह दिया जी। बोलिए सदगुरुदेव की जय। अपना अपना स्थान ग्रहण कर लें। हाँ, जिसके सामने जगह हो आप लोग थोड़ा थोड़ा आगे आ जाएं। तो मैं कह रहा था कि बल का प्रतिबल, क्रिया की प्रतिक्रिया, ध्वनि की प्रतिध्वनि होती है। तो जैसा हम बोलेंगे, सोचेंगे, करेंगे, वैसे उलट करके फीडबैक मिलता है। इसलिए ऐसा हम अच्छा चाहते हैं तो अच्छा दें, बुरा चाहते तो बुरा दें, बुरा लेकिन कोई चाहता नहीं है। यही सबसे बड़ा धर्म है, किसी के लिए न बुरा सोचें, मन में भी भाव न आए। सदगुरु विशाल साहब की वाणी है, कौन है, शायद उन्हीं की है, दुख देने के भाव को दिल से दे निकार। एक होता है उसको ऐसा मजा चखाऊंगा, ऐसा भाव आ जाता है, मन में चखाऊंगा, लेकिन सदगुरु कहते और मन में भी ना उठे कि उसको हमको कष्ट पहुंचाना है। उन्होंने कर दिया सो कर दिया, वो किया अपना जाने, लेकिन मन में ऐसा भाव आ गया तो समझ लीजिए वो भी एक प्रकार की हिंसा हो गई। मन में भाव ना आने पाए, न ईर्ष्या का भाव, न द्वेष का भाव, न किसी प्रकार की क्षति पहुंचाने का भाव, ये मन में भी उठने न पाए, क्योंकि कहीं न कहीं घूम करके हमारे ऊपर आता है। इसलिए हम इस बात का ख्याल रखें और यही सच सबसे बड़ा धर्म है। पूज्य साहेब जी विराजमान हो चुके हैं और, अ, पूज्य साहेब जी के विचारों से हम सबको लाभ लेना है।